वैसे इस समय पूरे देश की नजर हरियाणा और जम्मू कश्मीर में चुनावी नतीजों पर लगी हुई है, लेकिन एग्जिट पोल के आंकड़ों में कांग्रेस की वापसी होती दिख रही है। हरियाणा विधानसभा चुनाव का रिजल्ट उत्तर प्रदेश की राजनीति पर भी प्रभाव डालने वाला साबित हो सकता है। जल्द ही यूपी में 10 सीटों पर विधानसभा उपचुनाव होने हैं। वहीं इस उपचुनाव से पहले समाजवादी पार्टी और कांग्रेस में सीट बंटवारे को लेकर पेच फंसता दिख रहा है, क्योंकि करीब करीब तय है कि मिल्कीपुर सीट से समाजवादी पार्टी सांसद अवधेश प्रसाद के बेटे चुनाव लड़ें। लेकिन यूपी कांग्रेस के उपाध्यक्ष ने यह कहकर पेच फंसा दिया है कि कांग्रेस कार्यकर्ता चाहते हैं कि मिल्कीपुर सीट से कांग्रेस का प्रत्याशी खड़ा किया जाए।
तमाम हमारे वर्कर जो यहाँ बैठे हुए हैं, शुक्ला जी, तमाम जो बैठे हैं, हम लोग विश्वास के साथ चल रहे हैं कि गठबंधन की बात होगी तो मिल्कीपुर अपनी मजबूत उपस्थिति दर्ज करेगी और कार्यकर्ताओं की मांग होगी। हम लोग को उम्मीद है ये सीट कांग्रेस को मिलेगी।
इतनी बड़ी सत्ता में रहने वाली पार्टी रही और आज वो समाजवादी पार्टी के बी टीम के रूप में काम कर रही है। अब उसके पदाधिकारी ये कहने लगे हैं कि इस सीट पर मैं लड़ूंगा, तो ये कांग्रेस के लिए इससे बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण दिन नहीं हो सकता।
उधर कल 12 में संघ प्रमुख मोहन भागवत ने अपील की थी कि देश में रहने वाले सारे हिंदू एकजुट रहें। उनके बयान के बाद अब सियासत गरमाई हुई है। आज असदुद्दीन ओवैसी ने उन पर पलटवार करते हुए कहा है कि देश के लोगों को मोदी और भागवत से खतरा है। वहीं केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने ओवैसी पर निशाना साधते हुए कहा कि ओवैसी का डीएनए ही देश के लिए खतरनाक है।
ये भारत के 78 करोड़ हिंदुओं को खतरा है। सुनो मोहन भगवत, ना भारत के हिंदुओं को खतरा है, ना भारत के मुसलमानों को कोई खतरा है। हां, एक खतरा भारत के मुसलमानों को, हिंदुओं को, दलितों को, आदिवासियों को, सिखों को, ईसाइयों को है। वो किससे है? नरेंद्र मोदी और मोहन भगवत से खतरा है। हमको खतरा तुमसे है। और मोहन भगवत सुनो, चीन भारत की 2000 स्क्वायर किलोमीटर पर कब्जा करके बैठ गया और मोदी अमेरिका का सफर करते हैं।
ओवैसी के डीएनए ही भारत के लिए खतरा है। ओवैसी के डीएनए में ही भारत का खतरा है, भारत के लिए खतरा है। क्योंकि मोहन भागवत जी ने जो बात कहा वो 200% सही कहा कि हिंदुओं को अब समय आ गया है एकजुट होने का, क्योंकि ये ओवैसी जैसे जितने लोग हैं वो कोई कहते हैं 800 साल का मेरा रहा है राजपाट, फिर मैं आऊंगा।